गाइस मुझे ट्रीमर की जरूरत थी यहां पर मैं लेकर नहीं आया था इंडिया से तो मैंने यहां रेजर खरीदा था उसके सही से शेविंग नहीं हो रही थी दाड़ी मड़ी बढ़ चुकी थी तो मैंने जाकर यहां पर लोकल शॉप होता है सेंसबरी यूके में वहां से म बारे में पहले सोना है अमेरिकन कमपनी काफी बड़ी है मुझे लगता है कि वर्ल्ट में सबसे बड़ी कमपनी यही जो यह बनाती है अगर सबसे बड़ी नहीं होगी तो वन आप अप पिकेस्ट है कम से कम इसका 16 पाउंड पड़ा है 16,17 सो रुपे पड़े इसके इसका तीन वेरियंट आता था एक था 45 मिनट वाला और दूसरा था 60 मिनट वाला और तीसरा था 120 मिनट वाला तो यार 45 मिनट में पूरा मोहला का दाड़ी बन जाएगा तुम क्या बात कर रहा हो 60 मिनट ए 120 मिनट की छोड़ दो तो मैंने यही ले लिया काम चलाओ के लिए प्लस इसमें यही था 0.5 mm से लेकर 13 mm तक था कटिंग लेंग था ब्रांड यूजड भाई प्रोफेशनल से इसा लिखा हुआ है डिफाइनर रिचार्जेबल ट्रीमर है तो मैंने सोच है आपको दिखा देता हूं और देखता हूं कि कैसे जलता है तीन साल की इसमें वारंटी है ठीक है इस्टबल एंड बेर्ड दोनों के लिए आप देखते हैं कि क्या है इसके अंदर में माल यहां से मैंने जाके लोकल ऑदेखो अच्छा टिखा आपक्षो जाला था प्लास्टिक से रैप किया हूं तर से वाल लिखा हूँ है प्लास्टिक से रैप किया हूं स्क Auch cash cash pakแล qui और बटन है देखो यहां पर पता नहीं चार्ज है की नहीं है यहां से हटाएंगे तब यह ओन होगा लगता है तो लग रहा है किसी नाई का सलून में चले आए भाई तरहते जी से आवाज कर रहा है इतो धुआ कर देगा ही तो हमारा दाड़ी का दाड़ी साथ गाल ना छिल अब लेशा सूर अब इक उंची के लिए भाई इतिन चर्चर को बटन है कि एक उंची के लिए ऐसे खड़ा रहेगा सब्सक्राइब बढ़ियां कंगी बढ़ यह वाला देखो बैस तो मुश्टैश का बहुत सारा डिफरेंट डिफरेंट साइज का तो दाड़ी अलग-अ सब्सक्राइब करने के लिए हमको लगाता कुछ बढ़ियां नहीं मिलेगा लेकिन बहुत जोर मिल रहा है इसको डायरेक्ट टॉन करते हैं इसे बटनों के ठोड़ा जाज़ है इसको सॉप्सॉप लग रहा है यहां दबाने से कौन की है इसार को बटन कौन की दिया हुआ ह कि यह जो दिया हुआ है यह रबर का पैड है यह कोई बटन नहीं है यह ऐसे पकड़ों कर यहां पर तुम्हारा जो एसे रेस्ट करेगा नहीं तो यह अपका फिसले का नहीं क्योंकि बहुत तेज चलता है ना ऐसे पकड़ के आप युश्या सब्सक्राइब कर दो है यहां कर दो रहा है काट पुषैर है दो अगर को पीट में पूरा एक्दम क्लीन कर दिया फॉर्टीफाइफ नए टाइम रखता है और तीम मिनट में इन दाडी हमारी साफ हुगे एकदम इदम फ्रेश लग रगगए लगगए देखो पूरा किलीन पूरा एकदम शेविंग जान नहीं होता त्रीमार में थोड़ा सा थोड़ा सा इस्टेबल रह जाता है लेकिन इतना चलता है चहरा में एक लूक आ जाता है ना डिजाइन हो जाइन बहुत अच्छा है ठीक है एक दम बढ़िया लग रहा है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर इसको रेटिंग करना हो परफॉमेंस पर आप बहुत तेजी से न इसा टेमा है च इसाट फ़रॉमेंस मुझे मुझे लगे लगी मुझे लगता है कि की फॉक्ती फाइब मिनट जो है किसे गृट प्रॉक्त मुझे लेना था और आराम से बिना किसी तकलिफ के मेरी दाड़ी बन गई I'll rate it 7.5 out of 10